हाय एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों TBO Tek Limited का आईपीओ 8 मई से 10 मई के बीच ओपन रहेगा। तो इस वीडियो में हम दोस्तों इस आईपीओ के बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। अगर आप इस आईपीओ में इंटरेस्टेड है तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें और इस चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर दोस्तों इस आईपीओ की बात करें तो ये एक बुक बिल्ट इश्यू है 1550.81 करोड़ रुपए का। इसमें दोस्तों हमें प्रेस इश्यू और ऑफर फॉर सेल का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों ये आईपीओ के लिए अच्छी बात होने वाली है। यहाँ पर दोस्तों हम इस आईपीओ की इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो ये आईपीओ 8 से 10 मई के बीच ओपन रहेगा। इस आईपीओ का अलॉटमेंट होगा 13 मई को। इस आईपीओ का रिफंड एंड डीमेट में शेयर आएंगे 14 मई को और इस आईपीओ की लिस्टिंग होगी 15 मई को। और इस आईपीओ में आप यूपीआई मैंडेट एक्सेप्ट कर सकते हैं 10 मई को 5 बजे तक। तो 5 बजे के बाद दोस्तों आप इस आईपीओ का पेमेंट नहीं कर सकते। 5 बजे के बाद आपका पेमेंट एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। इस आईपीओ के प्राइसमेंट की बात करें तो आठ सौ पचहत्तर रुपये से नौ सौ बीस रुपये पर शेयर है और इस आईपीओ का लोड साइज 16 शेयर्स का है, यानी 16 शेयर्स के लिए आपको कम से कम अप्लाई करना पड़ेगा। आईपीओ का टोटल इश्यू साइज 1550.81 करोड़ रुपए है। इसमें से दोस्तों हमें 400 करोड़ रुपए का प्रेस इश्यू देखने को मिलेगा और यहाँ पर हमें 1150.81 करोड़ रुपए का ऑफर फॉर सेल देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों ऑफर फॉर सेल और प्रेस इश्यू का एक अच्छा कॉम्बिनेशन हमें देखने को मिल रहा है। 400 करोड़ रुपए जो प्रेस इश्यू है डायरेक्टली कंपनी को जाएगा। कंपनी अपनी फ्यूचर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस फंड को यूज कर सकती है। और यहाँ पर 1150.81 करोड़ रुपए डायरेक्टली प्रमोटर्स को जाएगा, क्योंकि दोस्तों प्रमोटर्स अपनी शेयर होल्डिंग यहाँ पर सेल करेंगे। ये ऑफर फॉर सेल है तो ये डायरेक्टली प्रमोटर्स को जाएगा। कंपनी के लिए ये फंड बिल्कुल भी यूजफुल नहीं है। आईपीओ की लिस्टिंग बीएसई और एनएसई पर होगी और इस आईपीओ में रिटेल के लिए 10% का कोटा है और एचएनआईज के लिए यहाँ पर 15% का कोटा है। तो यहाँ पर दोस्तों रिटेलर्स के लिए कम कोटा देखने को मिल रहा है। अगर आपको अपने अलॉटमेंट के चांस बढ़ाने हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा डीमेट अकाउंट से अप्लाई करना पड़ेगा, वो भी दोस्तों अलग अलग पेन नंबर से। अगर आप सारे फैमिली मेंबर्स के डीमेट अकाउंट से आईपीओ में अप्लाई करेंगे तो डेफिनेटली दोस्तों आपके अलॉटमेंट के चांस थोड़े से ज़्यादा होंगे, क्योंकि दोस्तों 1000 करोड़ रुपए से ऊपर का आईपीओ है, 1550.81 करोड़ रुपए का आईपीओ है, जो कि दोस्तों काफ़ी बड़े साइज का आईपीओ है। और जो भी दोस्तों 1000 करोड़ रुपए से ऊपर का आईपीओ होता है उसमें अलॉटमेंट के चांस थोड़े से ज़्यादा होते हैं कंपेयर टू स्मॉल आईपीओ। तो इस बात को दोस्तों आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर दोस्तों इंपॉर्टेंट लोड साइज की बात करें तो रिटेल के लिए मिनिमम एक लोट है जिसमें आपको 16 शेयर मिलेंगे और चौदह हज़ार सात सौ बीस रुपये का अमाउंट ब्लॉक होगा। एस एच एन आई कैटेगरी की बात करें तो एस एच एन आई के लिए मिनिमम 14 लोट है, 224 शेयर्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा और दो लाख छह हज़ार अस्सी रुपये का अमाउंट ब्लॉक होगा। बिग एच एन आई कैटेगरी की बात करें तो बिग एच एन आई के लिए मिनिमम 68 लोट्स है, एक हज़ार अट्ठासी शेयर्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा और दस लाख नौ सौ साठ रुपये का अमाउंट ब्लॉक होगा। तो अलग अलग कैटेगरी में अगर आप आईपीओ अप्लाई करना चाहते हैं तो इन लोड साइज को जरूर ध्यान में रखिएगा। और दोस्तों साथ ही एक बात को आप हमेशा ध्यान में रखिएगा कि आपको एक से ज़्यादा कैटेगरी में एक साथ आईपीओ अप्लाई नहीं करना है। अगर आप एक डीमेट अकाउंट से अप्लाई कर रहे हैं तो केवल आपको एक ही कैटेगरी में आईपीओ अप्लाई करना है। अगर आप दो कैटेगरी में अप्लाई करेंगे तो आपको अलॉटमेंट नहीं मिलेगा, आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों इस कंपनी के बारे में बात करें तो इस कंपनी की शुरुआत हुई थी 2006 में और यहाँ पर दोस्तों ये कंपनी एक ट्रेवल डिस्ट्रीब्यूशन प्लेटफॉर्म है जो कि दोस्तों कस्टमर्स की नीड के according travel inventory, wide range of currency support and forex help offer करती है। और दोस्तों कंपनी अपनी सर्विसेज यहाँ पर hotels, airlines, car rentals, transfers, cruises, insurance, rail companies and other retail customers, travel agencies, independent travel consultant और कॉर्पोरेट कस्टमर्स को प्रोवाइड करती है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे कस्टमर्स हैं जिनको ये अपनी ट्रेवल डिस्ट्रीब्यूशन सर्विसेज प्रोवाइड करती है। इसके बाद दोस्तों इस कंपनी के फाइनेंशियल्स को देखें तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2021 से 2023 के बीच में कंपनी की जो टोटल असेट्स है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगातार बढ़ रही है। रेवेन्यू भी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2021 से 2023 के बीच में लगातार बढ़ रहा है और लेटेस्ट क्वार्टर में भी दोस्तों कंपनी ने एक अच्छा रेवेन्यू जनरेट किया है। 1039.56 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी ने लेटेस्ट क्वार्टर में जनरेट किया है। और दोस्तों यहाँ पर 22 से कंपेयर करेंगे तो दोस्तों हमें यहाँ पर 22 के कंपैरिजन में 112.09% की ग्रोथ रेवेन्यू में देखने को मिल रही है। तो कंपनी का दोस्तों रेवेन्यू लगातार बढ़ रहा है, काफी शानदार ग्रोथ हमें रेवेन्यू में देखने को मिल रही है। प्रॉफिट की बात करें तो इस कंपनी का प्रॉफिट फाइनेंशियल ईयर 2021 में नेगेटिव था। कंपनी यहाँ पर चौंतीस पॉइंट एक चार करोड़ रुपए के लॉस में थी, लेकिन दोस्तों अगले ईयर में कंपनी ने तैंतीस पॉइंट सात दो करोड़ रुपए का प्रॉफिट जनरेट किया है और फाइनेंशियल ईयर 2023 में कंपनी ने एक सौ अड़तालीस पॉइंट चार नौ करोड़ रुपए का प्रॉफिट जनरेट किया है। तो यहाँ पर दोस्तों आंकड़े काफी अच्छे दिख रहे हैं और अगर 22 से कंपेयर करेंगे तो 22 के कंपैरिजन में दोस्तों हमें प्रॉफिट में 340.4% की ग्रोथ देखने को मिल रही है, जो कि दोस्तों बहुत ही शानदार ग्रोथ है, एक्सट्रीम ग्रोथ हम इस कंपनी की कह सकते हैं। और लेटेस्ट क्वार्टर में भी दोस्तों इस कंपनी ने एक सौ चौपन पॉइंट एक आठ करोड़ रुपए का प्रॉफिट जनरेट किया है, जो कि दोस्तों काफी अच्छा फिगर है। तो यहाँ पर दोस्तों हम फाइनेंशियल ईयर 2021 को छोड़ दें तो बाकी दोनों ईयर में कंपनी ने बहुत ही अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया है, काफी अच्छी रिकवरी प्रीवियस ईयर के कंपैरिजन में कंपनी ने दिखाई है और दोस्तों प्रॉफिट में ग्रोथ भी काफी शानदार देखने को मिल रही है। इस कंपनी का नेटवर्थ पाँच सौ एक पॉइंट दो एक करोड़ रुपए है, रिजर्व एंड सरप्लस चार सौ अठहत्तर पॉइंट चार तीन करोड़ रुपए है और टोटल बोरोइंग्स कंपनी पर दो पॉइंट नौ तीन करोड़ रुपए है, जो कि दोस्तों उतना ज्यादा नहीं है। अगर हम यहाँ पर रिजर्व एंड सरप्लस से कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों हमें डेट उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा है। तो ओवरऑल दोस्तों कंपनी के फाइनेंशियल्स काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं, कंपनी पर डेट भी उतना ज़्यादा नहीं है और कंपनी की पिछले दो साल में ग्रोथ काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। रेवेन्यू में भी दोस्तों हमें एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर दोस्तों कंपनी के फाइनेंशियल्स काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। इसके बाद दोस्तों इस कंपनी के वैल्यूएशन को देखें तो इस कंपनी का जो पी रेशियो है वो है, जो कि दोस्तों पोस्ट आईपीओ 48.6 रहेगा। कंपनी का ईपीएस 14.25 रुपए पर इक्विटी शेयर है, जो कि दोस्तों 18.93 रुपए पर इक्विटी शेयर रहेगा। तो यहाँ पर दोस्तों ईपीएस काफी अच्छा है। और यहाँ पर रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात करें तो रिटर्न ऑन नेटवर्थ 30.76% है और यहाँ पर प्रॉफिट टू बुक वैल्यू 18.66 है। तो यहाँ पर दोस्तों रिटर्न ऑन नेटवर्थ भी 15% से ऊपर देखने को मिल रहा है, जो कि दोस्तों कंपनी की ग्रोथ को दर्शाता है कि यहाँ पर कंपनी की जो ग्रोथ है काफी अच्छी है, कंपनी का ईपीएस भी काफी अच्छा है। तो यहाँ पर दोस्तों वैल्यूएशन भी काफी अच्छा दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर इसको अगर हम पीयर से कंपेयर करेंगे तो ये हमें पता चलेगा कि कंपनी ने जो प्राइस बैंड अनाउंस किया है वो सस्ता है या महंगा। तो चलिए दोस्तों हम एक बार इसका पीयर कंपेरिजन भी देख लेते हैं। तो इसको अगर हम पीयर से कंपेयर करें तो यहाँ पर दोस्तों रेटगेन ट्रेवल टेक्नोलॉजीज लिमिटेड है, जो कि दोस्तों 113 की पीई पर लिस्ट है। ट्रेवल सीटीएम है जो कि दोस्तों 28 के पीई पर लिस्ट है, और वेबजेट लिमिटेड है जो कि दोस्तों 213 की पीई पर लिस्ट है। तो यहाँ पर दोस्तों पीयर कंपैरिजन में कहीं ना कहीं कंपनी सही वैल्यूएशन पर दिख रही है। ट्रेवल सीटीएम को छोड़ दें तो यहाँ पर दोस्तों दोनों कंपनीज के कंपेरिजन में कंपनी ने अपना जो प्राइस बैंड अनाउंस किया है वो काफी कम दिख रहा है। यहाँ पर 113 के पीई पर लिस्ट है, 213 की पीई पर लिस्ट है और वहां पर दोस्तों हमने देखा था कि 48 के आसपास पीई रहेगा पोस्ट आईपीओ। तो यहाँ पर दोस्तों वैल्यूएशन भी कंपनी का काफी अट्रैक्टिव दिख रहा है। ट्रेवल सीटीएम को छोड़ दें तो यहाँ पर दोस्तों दोनों कंपनी के कंपेरिजन में कंपनी ने अपना जो प्राइस बैंड अनाउंस किया है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा सस्ता दिख रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों पीयर वैल्यूएशन में भी कंपनी कहीं ना कहीं सस्टेन करती हुई दिख रही है। अच्छा कंपनी ने प्राइस बैंड अनाउंस किया है और यहाँ पर दोस्तों कंपनी की जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो भी काफी अच्छी दिख रही है। इसके बाद दोस्तों इस आईपीओ के ऑब्जेक्ट्स की बात करें तो कंपनी ने आईपीओ लाने के चार ऑब्जेक्ट यहाँ पर बताए हैं। इसमें दोस्तों पहला है एक्सपेंशन, दूसरा यहाँ पर दोस्तों है एम्पलीफिकेशन, तीसरा यहाँ पर है एक्विजिशन और चौथा यहाँ पर है लिवरेजिंग डेटा प्रोक्योर्ड। इसके बाद दोस्तों इस आईपीओ के रजिस्ट्रार की बात करें तो इस आईपीओ का रजिस्ट्रार है केपिन टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। इसकी वेबसाइट भी दोस्तों यहाँ पर मेंशन कर रखी है, जिससे दोस्तों इसका अलॉटमेंट आता है आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना अलॉटमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपको अलॉटमेंट मिला है या नहीं मिला। अब हम दोस्तों अंत में इस आईपीओ का ग्रे मार्केट प्रीमियम देख लेते हैं कि ग्रे मार्केट में इस आईपीओ की डिमांड कैसी है, ग्रे मार्केट में इस आईपीओ का ट्रेंड कैसा चल रहा है, जिससे दोस्तों हमें लिस्टिंग गेन का भी आइडिया लग जाएगा कि इस आईपीओ में हम कितना लिस्टिंग गेन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। वो दोस्तों हमें ग्रे मार्केट प्रीमियम को देखने से पता लग जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ग्रे मार्केट में इस आईपीओ का जो ट्रेंड है वो यहाँ पर अपसाइड में है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 50% के आसपास का ग्रे मार्केट प्रीमियम था, जो कि दोस्तों आज के दिन 55% है। तो यहाँ पर दोस्तों ग्रे मार्केट में डिमांड काफी अच्छी दिख रही है। ग्रे मार्केट में इस आईपीओ के जो प्रीमियम चल रहा है वो पाँच सौ दस रुपए है और यहाँ पर दोस्तों हमें 55% यानी 55% की डिमांड इस आईपीओ में देखने को मिल रही है। और दोस्तों अगर किसी आईपीओ की डिमांड 20% से ऊपर होती है तो वो लिस्टिंग गेन के हिसाब से अच्छा माना जाता है। लिस्टिंग गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से आईपीओ को अच्छा कह सकते हैं अगर उसकी डिमांड 20% से ऊपर होती है। तो यहाँ पर दोस्तों हमें 55% के आसपास की डिमांड देखने को मिल रही है। तो लिस्टिंग गेन के हिसाब से दोस्तों आईपीओ अच्छा जा सकता है, लेकिन दोस्तों हमें 100% ग्रे मार्केट पर रिलाई नहीं करना है, हमें कंपनी के फाइनेंशियल्स एंड फंडामेंटल्स देखने हैं और उसके बाद ही दोस्तों हमें आईपीओ में अप्लाई करने का डिसीजन लेना है। केवल ग्रे मार्केट को देखकर हमें आईपीओ में अप्लाई करने का डिसीजन नहीं लेना है। तो इस प्रकार दोस्तों ये आईपीओ से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी जो कि दोस्तों मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें ताकि आपको फ्यूचर में भी आईपीओ से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोज का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग, देखते रहिए Wealth Riser.